Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी अपना लंच रूटीन ब्लॉग। और काफ़ी दिन से मैं ब्लॉग भी नहीं शूट कर पा रही थी अच्छे से, क्योंकि मैं मायके में थी, आप सभी को पता ही है जो मेरे डेली ब्लॉग देखते हैं, तो उसी वजह से मैं ब्लॉग नहीं बना पा रही थी। तो अब मैं अपने ससुराल में आ चुकी हूँ, तो अभी मैं ब्लॉग बनाऊँगी। तो आज मैं बना रही हूँ पत्ता गोभी, जो कि बहुत अच्छी बनती है सर्दियों में, बहुत अच्छी भी रेसिपी है ये। और इसमें ना मैं डालूँगी मटर थोड़े से, और अभी मैं इसके ना सब्ज़ी को काट रही हूँ अभी। तो अभी मैं जस्ट किचन में आई थी, तो यहाँ पे सब्ज़ी अभी मैं काटूँगी पत्ता गोभी। इसको ना पहले मैंने बॉयल जो होता है ना पा, पानी, उसी से हॉट वाटर से मैंने इसको ना वॉश कर लिया है। और इसको ना फिर वॉश क्योंकि करना पड़ता है, इसमें मिट्टी वगैरह लगी होती है थोड़ी थोड़ी, तो इसको वॉश करना पड़ता है पहले ही। काटने के बाद हम वॉश करेंगे तो इसमें पानी रह जाएगा ना, तो फिर सब्ज़ी अच्छी नहीं बनती है। तो अभी मैंने जो है सामान है वो रेडी कर लिया है अच्छे से। तो फिर यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल जो है वो अभी गर्म हो चुका है, तो इसमें अभी मैं जीरा डालूँगी। और उसके बाद यहाँ पे लहसुन है, जो अदरक है, उसको भी मैं डालूँगी इसमें। और जब ये हल्का सा ब्राउन हो जाएगा ना, तो इसमें फिर मैं प्याज डालूँगी। और काफ़ी दिन से मैंने आपके साथ कोई भी अपना रूटीन शेयर नहीं किया है, सो प्लीज़ फ्रेंड्स, अभी मैं ना आप डेली जो है आपके साथ ही ब्लॉग शेयर करती रहूँगी, तो आप सभी सपोर्ट बनाए रखना। और प्याज जो है मैंने वो डाल दिया है इसमें। और मुझे तो बहुत अच्छा लगता है बन जो पत्ता गोभी होता है ना, वो अच्छी बनती है रेसिपी। तो यहाँ पे अभी मैं डाल दूँगी हल्दी अपने क्वांटिटी के हिसाब से, यहाँ पे नमक भी डाल दूँगी मैं। और देगी मिर्च है जो कलर अच्छा देती है वो भी मैं डालूँगी इसमें। फिर उस इस सभी को मिक्स करूँगी, जो भी मसाले वगैरह हैं इसमें मैंने डाले हैं वो सभी इसको मिक्स कर दूँगी। और उसके बाद यहाँ पे अभी मैं डालूँगी पालक। पालक जो है वो घर की है, और आप सभी को तो पता ही है इसमें कितने प्रोटीन्स होते हैं, और इसमें इसीलिए मैं पालक जो है वो सब्ज़ी में ज़्यादा यूज़ करती हूँ। और यहाँ पे मैंने टमाटर है जो वो भी डाल दिया साथ में ही, और साथ में मैंने यहाँ पे जो मटर है वो भी डाल दिया है, क्योंकि मटर जो है ना वो आजकल जो सर्दियों में मटर आते हैं ना वो बहुत फुले फुले से होते हैं, एक तरह से वो पकते नहीं हैं अच्छे से, तो उसको ना बीच मसाले में ही डालना पड़ता है या फिर पानी में इसको पकाया जाता है, फिर ही ये गलते हैं अच्छे से। और यहाँ पे मैंने आलू है वो डाल दिए हैं बीच में। देन इसको मैं मिक्स कर दूँगी, जितना भी सामान है मैंने मसाला रेडी किया है वो मिक्स कर दूँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं जो है गोभी है वो भी डालूँगी इसमें थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि जब हम ना सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं ना तो।
जब सब्ज़ी ज़्यादा होती है ना कढ़ाई में तो वो अच्छे से मिक्स नहीं हो पाती है और मैं धीरे धीरे करके इसको जितना मतलब कि धीरे धीरे करके डाल रही थी और then उसको मिक्स कर रही थी। जब अच्छे से मिक्स हो जाता था फिर जो बाकी की सब्ज़ी थी वो मैं इसमें डाल रही थी धीरे धीरे करके, क्योंकि अच्छे से मिक्स हो जाती है इससे। और आप इसके लुक देख सकते हो। और ये मैंने सारा जो है वो सामान अभी डाल दूँगी इसमें, जितनी भी गोभी है ना, जैसे कि ये पकती रहेगी वैसे इसकी क्वांटिटी है जो वो कम होती जाएगी। और जैसे हम इसको देखो इतने भरी हुई लग रही है ना ये सब्ज़ी, जब इसकी पक जाएगी ये सब्ज़ी तो इसकी क्वांटिटी भी कम हो जाएगी। और देखने में तो बहुत अच्छी लग रही है और बाद में बनी भी बहुत अच्छी थी। और इसमें यहाँ पे अभी मैं ना जो सिल्फ है उसको भी मैं क्लीन कर दूँगी अच्छे से, क्योंकि साथ में ही यहाँ हम अपनी जो है टाइल्स वगैरह है ना वो सिल्फ वगैरह अच्छे से साफ़ कर देना तो इतना ज़्यादा काम नहीं बढ़ता है। और किचन जो है ना वो साथ में ही अच्छा लगता है क्लीन करना। और यहाँ पे अभी मैं इसको साफ़ कर दूँगी, फिर जो थोड़े से बर्तन वगैरह है वो भी मैं वॉश कर लूँगी। और ये देखिए यहाँ पे अभी सब्ज़ी जो है वो रेडी हो चुकी है और यहाँ पे अभी मैंने सब्ज़ी रेडी कर ली है। और इसमें मैं जन डालूँगी धनिया पत्ता, वो भी घर का ही है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आती है धनिया से। और आप सभी भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी है। और ये देखिए अभी मैं इसको मिक्स कर दूँगी और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी सब्ज़ी में। और अभी जो है वो सब्ज़ी रेडी हो चुकी है। और उसके बाद मैं यहाँ पे आटा लगा दूँगी। आटा लगाने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल डालूँगी, क्योंकि मैं सब्ज़ी जब जब मैं रोटी बनाने के लिए आटा बनाती हूँ ना तो उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेती हूँ, क्योंकि जो रोटी है ना वो मुलायम सी बनती है, एक फूली फूली सी रोटी बनती है, बहुत अच्छी भी रहती है। इसलिए मैं इसमें ना थोड़ा सा ऑयल डालती हूँ ज़रूर। और पानी जो है मैंने गर्म लिया है, क्योंकि सर्दियों में गर्म पानी ही चलता है, उसी से ही काम चलता है। और यहाँ पे अभी मैंने तवा रख लिया है, अभी मैं रोटी बनाऊँगी और सभी खाने के लिए रेडी भी हैं खाने के लिए खाना। और अभी मैं बनाऊँगी रोटी और आप सभी भी आ जाइए, मेरे साथ ही इंजॉय कीजिए खाना। और धीरे धीरे करके हम सभी रोटी बना लेंगे। रोटी बनाने के बाद फिर मैं अपनी जो है किचन है वो उसको भी थोड़ा सा क्लीन कर लूँगी। और डीप क्लीनिंग नहीं मैंने अभी तक की है, वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और खाना खाने के बाद सारी जो है किचन भी उसको भी क्लीन कर लिया मैंने और आप देख सकते हो। और खाना जो है वो रेडी हो चुका है मेरा। और अभी आ चुकी हूँ मैं यहाँ पे जो है गैस है मेरा मेन, यहाँ पे रोटी बनाने के लिए उसको मैं साफ़ करूँगी। और यहाँ पे जो है टाइल्स हैं उसको भी साफ़ करूँगी। आटा वगैरह गिरता है ना रोटी बनाते वक्त तो अच्छा नहीं लगता है, इसको साफ़ करना ही अच्छा रहता है। उसके बाद मैं यहाँ पे बर्तन है, थोड़े से बर्तन इनको वॉश कर लूँगी, फिर बाद में जो बाकी के बर्तन होंगे वो भी वॉश करूँगी। और खाना खाने के बाद तो सभी ने सभी के बर्तन आते हैं तो फिर वो वॉश कर लेती हूँ साथ में ही। और आ, किचन भी जो है ना वो अच्छा ही क्लीन लगता है। और आप देख सकते हो अभी मैंने सारा जो है किचन वो अभी साफ़ कर लिया है।
उसके बाद मैं सिंक है, सिंक भी अच्छे से साफ़ कर लूँगी। ये भी मेन लगता है काम, क्योंकि सिंक जो है ना, इसमें भी जब हम बर्तन वगैरह धोते हैं ना तो दाग धब्बे लग जाते हैं ना, तो वो अच्छे नहीं लगते देखने के लिए। तो साथ में ही मैं इसको टाइल्स को भी साफ़ कर दूँगी, धो दूँगी, अच्छे से वॉश कर लूँगी। और ये देखिए अभी मैंने जो है ना सिंक है वो अच्छे से वॉश कर लिया है। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरा आज का ब्लॉग कैसा लगा है, मेरा लंच रूटीन कैसा लगा आपको, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना फ्रेंड्स।
ये था मेरा Lunch Routine Vlog और मैंने आपके साथ अपना Lunch Routine Vlog शेयर किया है। और अभी मैंने ना खाना बना लिया है, किचन क्लीन कर लिया है, खाना सभी ने खा भी लिया है। और फिर उसके बाद अभी मैं जस्ट रेस्ट करूँगी। और कैसा लगा जी मेरा सिंपल सा आपको मेरा Lunch Routine Vlog, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना फ्रेंड्स, और लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं आपको न्यू ब्लॉग में।